अब pak army के साथ ट्रेनिंग करेगी ग्रीन आर्मी। अब तो शुरू होने वाली है इनकी ग्रैंड जर्नी। पीसीबी ने स्पेशल कैंप लगवाने का कर दिया ऐलान। अब तो वर्ल्ड कप में ग्रीन आर्मी मार ही लेगी मैदान।
तो आर्मी कैंप में पाकिस्तान, सावधान हो जाओ हिंदुस्तान, क्योंकि वर्ल्ड कप में क्रिकेटर नहीं फौजी खेलेंगे। जी।
cricket खेलने वाले खिलाड़ी जो कि स्पोर्ट्स पर्सन है, वो आर्मी क्यों ज्वाइन करेंगे, वो फौज में क्यों जाएंगे?
पाकिस्तान, अ, जो cricket बोर्ड है उनको फिर से pakistan army की याद आई है और एक अजीबो गरीब प्लान उनका बन रहा है।
तो उनके बल्ले ए के सैंतालीस के जैसे गरजेंगे, उनकी गेंदें बम की तरह बल्लेबाजों के परखच्चे उड़ाएंगे। विरोधियों को अब तो संभल ही जाना चाहिए।
अस्सलाम वालेकुम जी। pakistan cricket टीम के खिलाड़ियों की ट्रेनिंग अब पाक फौज के जवान करेंगे, इसके ऊपर भारतीय मीडिया का क्या कहना है, आज की इस वीडियो में हम आपको भारतीय मीडिया का रद्द अमल दिखाने वाले हैं। चंद ही सेकंड में वीडियो की तरफ चलते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप नए और पहली दफा हमारे चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर लें।
अब pak army के साथ ट्रेनिंग करेगी ग्रीन आर्मी। अब तो शुरू होने वाली है इनकी ग्रैंड जर्नी। पीसीबी ने स्पेशल कैंप लगवाने का कर दिया ऐलान। अब तो वर्ल्ड कप में ग्रीन आर्मी मार ही लेगी मैदान। अब तो यही होना रह गया था, लो कर लो बात। अब तो pakistan army की ट्रेनिंग लेकर आएगी ग्रीन आर्मी। cricket के लड़ाकों का अब तो दिखने वाला नया अंदाज। अब तो उनके बल्ले ए के सैंतालीस के जैसे गरजेंगे, उनकी गेंदें बम की तरह बल्लेबाजों के परखच्चे उड़ाएंगे। विरोधियों को अब तो संभल ही जाना चाहिए, वरना लेने के देने पड़ सकते हैं भाई। मजाल है कि कोई टीम उनके खिलाफ चू तक बोल जाए। हर खिलाड़ी का जलवा होगा, मानो सरहद पर पाकिस्तानी सेना खड़ी हो। हम तो कहेंगे सावधान विरोधियों, pak army, हमारा मतलब है पाकिस्तानी टीम नए रंग में इस बार t20 world cup खेलने आ रही है। जी हाँ, pakistan cricket बोर्ड के मुखिया जनाब मोहसिन नकवी अब पाकिस्तानी टीम को जल्दी pak army के हवाले करने जा रहे हैं। मोहसिन नकवी ने टीम के खिलाड़ियों की खराब फिटनेस को देखते हुए एक अहम फैसला लिया है। पाक टीम के खिलाड़ी अब अपनी फिटनेस में इम्प्रोवाइजेशन के लिए अगले 10 दिन पाकिस्तानी सेना के साथ प्रैक्टिस करेंगे। पीसीबी ने पाकिस्तानी सेना के साथ खिलाड़ियों की ट्रेनिंग के लिए 10 दिनों के कैंप तक लगाने का फैसला किया। ये कैंप 25 मार्च से 8 अप्रैल तक चलेगा। ये भला क्या सुनने को मिल रहा है? हमने तो ये सुना है कि फिटनेस के लिए टीम में फिटनेस एक्सपर्ट्स मौजूद होते हैं, लेकिन यहाँ तो नकवी साहब सीधे आर्मी को ही उतारने की बात कह रहे हैं। माफ कीजिएगा, अब तो ये बात नहीं हकीकत होने जा रही है। ऐसा लग रहा है कि पाकिस्तान में खेल का मैदान और जंग का मैदान एक हो चुका है। वैसे भी pak army तो पाकिस्तान के सभी डिपार्टमेंट में दखल रखती है, लेकिन अब cricket में भी यही होगा। ये नहीं सोचा था, और वो भी पीसीबी चीफ ऐसा करेंगे, ये तो बिल्कुल सोच से ही परे है। मतलब हमारे सोच से तो बिल्कुल ही परे है। फिटनेस के लिए तो ट्रेनिंग कैंप लगाए जाते हैं, जहां फिटनेस एक्सपर्ट्स तमाम एक्सरसाइज करवाते हैं और खिलाड़ियों को प्रॉपर ट्रेनिंग दी जाती है। भला आर्मी यहाँ खिलाड़ियों से क्या करवाएगी? कोई बंदूक चलाने और बमबारी करने की? अगर ऐसा है तो इस बार तो पाक टीम का टी ट्वेंटी का खिताब पक्का। भला ऐसी कौन सी विरोधी टीम होगी बंदूक और बम के आगे खेलना पसंद करेगी? अपने बंदूक दिखाई आप मैच जीत गए तो ऐसे तो पाक टीम को सीधे ही टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का खिताब ले जाना चाहिए, खेलने की क्या जरूरत।
तो आर्मी कैंप में पाकिस्तान सावधान हो जाओ हिंदुस्तान, क्योंकि वर्ल्ड कप में क्रिकेटर नहीं फौजी खेलेंगे। जी हां, पाकिस्तान की टीम ने एक विशाल प्लान वर्ल्ड कप के लिए बना लिया है। दरअसल वर्ल्ड कप के मद्देनजर पाकिस्तान ने एक नया प्लान बना लिया है। 25 मार्च से 8 अप्रैल तक आर्मी कैंप में पाकिस्तान की टीम रहने वाली है। आर्मी के साथ ही पाकिस्तान की टीम ट्रेनिंग करने वाली है और ये इसलिए क्योंकि खिलाड़ियों की फिटनेस में ज्यादा सुधार हो जाएगा।
भाई cricket खेलने वाले खिलाड़ी जो कि स्पोर्ट्स पर्सन है वो आर्मी क्यों ज्वाइन करेंगे, वो फौज में क्यों जाएंगे? जो पीसीबी के इस वक्त के हेड हैं मोहसिन नकवी, उन्होंने पाकिस्तानी प्लेयर्स की फिटनेस एनहेंस करने के लिए एक नया तरीका निकाला है, जिसकी वजह से उन्हें एक कैंप में जाना पड़ेगा और वो कैंप पाकिस्तान की आर्मी के साथ किया जाएगा, जहां पर 10 दिन वो आर्मी के साथ रहेंगे, वो आर्मी मैन के साथ रहेंगे और जो आर्मी में ड्रिल्स होती हैं, जो fitness regime army man follow करते हैं या आर्मी के लोग फॉलो करते हैं, वही फिटनेस रिजीम, वही खाना जो है यहां पर क्रिकेटर्स को दिया जाएगा। क्रिकेटर्स बिल्कुल आर्मी जैसे लोगों के साथ काम करके उन्हीं की लाइफस्टाइल 10 दिन जिए ताकि वो फिटनेस जो है वो, अ, फिट जो है वो यहां पर रह सकें। इसी वजह से ये 10 दिन का कैंप जो है वो लग रहा है pakistan army के साथ पाकिस्तानी क्रिकेटर्स का, जहां पर आपको बाबर दिखेंगे आर्मी की ड्रेस में देखने को मिल सकते हैं, जहां पर आपको रिजवान, शाहीन या इफ्तिखार चाचू या जो भी बड़े-बड़े प्लेयर्स हैं पाकिस्तानी टीम के, वो आपको पाकिस्तान की आर्मी के साथ 10 दिन दिखेंगे।
पाकिस्तान जो cricket बोर्ड है उनको फिर से pakistan army की याद आई है और एक अजीबो गरीब प्लान उनका बन रहा है। अजीबो गरीब प्लान क्या बन रहा है? उनका प्लान ये है कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से पहले पीसीबी के चेयरमैन ने सारे खिलाड़ियों से मुलाकात की और मुलाकात करते हुए उनके फिटनेस को लेकर बताया कि भाई फिटनेस जो है आपको स्पीड अप करनी होगी और तरीका एक है, आप जाइए ट्रेन करिए pakistan army के साथ। और ये कैंप जो है मार्च 25 तारीख से लेकर 8 अप्रैल तक होगा, 10 दिन का ये कैंप होगा और मिलिट्री एकेडमी में होगा। अब ये देखना है इसका कितना फायदा पाकिस्तान टीम को होगा। तो 2016 में पाकिस्तान टीम ने किया था, उसको रेप्लिकेट करना चाहते हैं। ये कितना कारगर साबित होगा ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा, कितना जो है सक्सेसफुल रहेगा पाकिस्तान टीम इस पूरे ट्रेनिंग सेशन से, वो आने वाला वक्त बताएगा।